चले खबरों में आगे बढ़ते बताते चले स्पेशल रिपोर्ट में कि गजा के युद्ध को 200 से ज्यादा दिन हो चुके हैं और अब बड़ी खबर ये है कि इस युद्ध में चीन कूद पड़ा है चीन के आने से सबसे बड़ा खत्रा इसराइल पर मटराने लगा है चीन फिलस्तीनियों के दो गुटों हमास और फतह का आपस में समझाता करा दिया है इस बड़ी डील के बाद अब गजा से लेकर तेल अवीब तक इसराइल को डबल आटाक की वार्निंग मिली है देखे रिपोर्ट गाजा युद में गुदा चीन अब फ़स गया इसराइल 200 दिन की जंग के बाद इसराइल के लिए गाजा युद एक बार फिर नासूर बनता जा रहा है हालात ये हो गए हैं कि अभी तक गाजा पट्टी को पूरी तरहां से कबजे का प्लान पूरा भी नहीं हुआ है और इधर गाजा से सटे रफा में इसराइली सेना ने बहुत बड़ा उपरेशन शुरू कर दिया है पिछले 15 दिनों के अंदर इसराइली सेना ने रफा में दो जबरदस्त और बेहत खुनी हमले किये हैं जिससे सबसे ज्यादा फिलिस्तीनी महिलाएं और बच्चे मारे गए हैं लेकिन इस बीच आरते हमास ने चीन की मदद से ऐसा कदम उठाया है जो इसराइल पर बहुत भारी बढ़ सकता है दावों के मताबक गाजा युद में एक तरहां से चीन कूट पड़ा है और चीन में अब हमास के लड़ाकों और फिलिस्तीन में मौझूद फटह समर्तखों को एक साथ एक जुब कर रहा है ताकि गाजा युद में हमास के लड़ाकों और फिलिस्तीनियों को बचाया जा सके हम आपको बता दें कि इसराइल के दो दुश्मनों की चीन ने दोस्ती करा दी है हमास और फटह अब मिलकर इसराइल का मुकाबला करेंगे हमास फटह एक साथ रफा में डबल अटाक हम आपको बता दें कि फिलिस्तीन में दो गुट है जो फिलिस्तीनियों के हक के लिए जंग कर रहे हैं ये हैं फिलिस्तीनी समूफ फते और हमास फिलिस्तीनी समूफ फते और हमास लगबग दो दशक से एक दूसरे के कट्टर दुश्मन रहे हैं लेकिन अब चीन ने इसराइल के खिलाफ फिलिस्तीनी समूफ फते और हमास को एक साथ ला दिया है दोनों को इसराइल के खिलाफ एक जुट कर दिया है चीनी विदेश मंतराले के प्रवक्ता लिंजियान का दावा है कि फलिस्तीनियों की खातिर फत्य और हमास ने दुश्मनी भुलाकर एक दूसरे से हाथ मिला लिया है ताकि इसराइल के हमलों का मुकाबला घाजा और राफा में किया जा सके अमलन अन युबना अला मतमन अद्टिफार्ग आलाई साबकां फी घादी लिकाइश आदी लिकास वान अब आप देखा जडीदा खासा फी दिल हादी अब आप ये भी जान लीजिए कि हमास और फत्य के समझोते से इसराइल को क्या नुक्सान होगा पश्रिमी मीडिया के मताबिक और कुछ घाजा युद्ध के जानकारों के मताबिक अब तक इसराइल की खूफी आइजनसी मुसाद और शिन्बेद घाजा में इसलिए काम्याब हो रही है क्योंकि हमास लड़ाओं की मुगबरी में फिलिस्तीनी गुड फत्य समर्तकों का जबरदस्त हाथ था जो हमास के टॉप कमांडर्स की मुगबरी कर रहे थे लेकिन समझोता हो जाने के बाद अब हमास और फत्य समर्तक मिलकर इसराइली सेना पर हमला करेंगे क्योंकि रफा में इसराइल ने हमले बहुत तेज कर दिये है जरा इस अनिमेशन से समझिए क्यों रफा में इसराइली आपरेशन को कुनी युद कहा जा रहा है घाजा पट्टी के दक्षिनी शहर रफा में इसराइल बड़ा आपरेशन करने जा रहा है जिसकी वज़ा से 23 लाग की आबादी वाले इस इस इलाके में बहानक कुन खराबा होगा यहां हमास के लड़ाकों से ज्यादा आम इनसान मारे जाएंगे पंद्रा दिन के अंदर इसराइल के आईडियेफ ने रफा में बीशन हमले किये हैं जिसमें लगबग 50 के करीब फिलस्तीनी मारे गए है अब रफा में दुनिया वो कूनी मनजर देखने जा रही है जिसकी कलपना करना भी मुश्किल है चीन बेशक हमास और फते की बीच समझौता करा चुका हो लेकिन जमीन पर चल रही जंग में इसराइल को हराना जरा भी आसान नहीं है घाजा पट्टी में 35,000 से ज्यादा फिलस्तीनी मारे जा चुके है हमास के लडाके अभी भी इसराइली सेना पर घाजा पट्टी और रफा इलाके से हमले करने में जुटे हैं सुरंगों का नेटवर्क अभी भी मौजूद है जहां से हमास के लडाके हमले कर रहे हैं अब सवाल उठता है कि 200 दिन की जंग के बाद भी हमास अभी तक इसराइल के सामने घुटे ने क्यों नहीं टेक रहा है इसके पीछे है हमास के वो नेता जो आखरी सांस तक इसराइल से जंग करने पर आमादा है हमास पतेह एक साथ रफा में डफल अटैक हमास के जिन्दा चार्ट टॉप कमांडरों की वज़ा से गाजा युद नगातार 200 दिन से चल रहा है हमास का शीर्ष नेता इसमाईल हानिया है जो अभी तक जिन्दा है दूसरे नमबर पर यहिया सिन्वार है जिसे खान युनुस का खसाई कहा जाता है जो सुरंग युद में बेहत माहिर है वो भी अभी तक जिन्दा है तीसरे नमबर पर मुहम्मद दैइफ है जो हमास अंदोलन की सेन निशा का इस अल्दीन अल्कासम ब्रिगेड का चीफ है और अभी तक जिन्दा है और चौता है हमास का नेता खालिद मिशाल जो हमास की विदेश में राजनीतिक ब्योरो का प्रमुक है जो जिन्दा है अब देखना होगा रफा पर इसराइल के बड़े हमले से पहले हमास और पते गुट के लड़ाके इसराइली कोराम को रोक पाते हैं या नहीं